Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. तो आज है 12 मार्च, दिन है आज सैटरडे। तो हम लोग जो हैं छोले भटूरे ख़रीदने के लिए आए थे और अभी पीछे हमने एक और शॉप पे फ्राइड राइस और नूडल्स का ऑर्डर प्लेस किया है because आज शैंकी का हैप्पी वाला बर्थडे है। तो शैंकी हमको लेने के लिए आया है क्योंकि हमको मेरठ वापस जाना है। तो जीजा जी ने सोचा कि चलो छोटा सा एक सेलिब्रेशन भी कर लेते हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं ख़रीद रहे हैं, तीनों ही चीज़ बहुत थोड़ी थोड़ी सी हमने ली है because सफ़र भी करना है और ज़्यादा खाया पिया भी नहीं जाता, सच बताऊँ तो। मम्मी तो बिल्कुल पसंद नहीं करती बाहर की चीज़ें, हम लोग भी कभी-कभी खा लेते हैं। तो ये जो केक है बड़ा ही ब्यूटीफुल सा है और ये किसने भेजा होगा केक ये आप लोग जानते हैं, आपको बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देखिए जहाँ केक वहाँ कौन, आप खुद गैस कर लीजिए क्योंकि मैं तो हर बार बताते बताते थक चुकी हूँ, लेकिन केक जो है आने बिल्कुल भी बंद नहीं हुए हैं। इतने केक आप लोग देख चुके होंगे कुछ दिनों में मेरे यूट्यूब चैनल पे और इतने अलग-अलग वैरायटी के, अलग-अलग डिज़ाइन के, थक गए होंगे आप लोग भी because हम भी बहुत ज़्यादा थक चुके हैं केक से, लेकिन केक का सिलसिला नहीं थम रहा है। बट आज तो चलो बर्थडे है वैसे भी, लेकिन हमने बहुत केक खा लिए कि हम केक से बोर हो चुके हैं। ये वाला केक ना बड़ा प्यारा सा था, देखिए पास से दिखा देती हूँ एक बार कट करने से पहले ना इसको कैप्चर कर लेते हैं। शैंकी लिखा हुआ है और फ्रूट्स हैं, नट्स लगे हुए हैं साइडों में और पाइनएप्पल फ्लेवर का है। मेरे को केक में जो है पाइनएप्पल फ्लेवर ही बहुत बहुत अच्छा लगता है और साथ ही साथ स्ट्रॉबेरी हो, मैंगो हो, चॉकलेट नहीं पसंद, बाकी तो सब मैं खा लेती हूँ, लेकिन सबसे ज़्यादा पाइनएप्पल पसंद है मेरे को। तो अब इसको जो है हम केक को कट करेंगे और आज शैंकी जो है केक कट करने वाला है अपनी तीन तीन भांजियों के साथ। एक जो सबसे बड़ी वाली भांजी है ना वो अभी नहीं है, नव्या, वो साथ में नहीं है, लेकिन अभी तीनों के साथ ये कट करेगा केक। दो के साथ तो बहुत बार कट कर चुका है और आज नई नई भांजी के साथ पहली बार केक कट करेगा। तो थोड़ा थोड़ा आप देख ही सकते हो छुटकी को हमारी, इसका फेस ना मैं अच्छे से आपको इसलिए दिखा रही क्योंकि अभी हवन नहीं हुआ है नेहा के घर पे, तो सवा महीने तक दिखाते नहीं है। कहीं लो, कई मतलब लोगों के यहाँ रिवाज होता है, ऐसे रिवील नहीं करते हैं। वासु का भी नहीं किया था हम लोगों ने, सवा महीने के बाद ही जो है दिखाया था। इवन सन्नी भाई तो व्हाट्सअप पे भी बहुत कम डालते थे उसकी फ़ोटोज़ वगैरह, फेसबुक पे भी नहीं डाली थी, बाद में ही डाली थी। तो केक कट हो चुका है, तीनों जो हैं खुश हैं अपने मामा के संग केक काट के। ये देखो अब जीजा जी ने खिला दिया, सोना खिलाएगी, दियू खिलाएगी, नानी खिलाएँगी मतलब कि मम्मी खिलाएँगी हमारी, और then उसके बाद नेहा, मैं, हम सब खिलाएँगे और फिर सब खुद खाएँगे केक। केक के लिए बच्चे बड़े एक्साइटेड रहते हैं और उनको कुछ नहीं खाना होता केक, उसके ऊपर जो फ्रूट्स लग रहे होते हैं या फिर वेफर्स होते हैं, रोल्स वगैरह आजकल लगा देते हैं ना, वो इनको खाने होते हैं। और जो शैंकी लिखा हुआ है ना, वो भी जो चॉकलेट्स आती है, कौन सी आती है वो मुझे याद नहीं आ रहा, बहुत मीठी चीज़ होती है, इससे जो ये अल्फ़ाबेट बना रखे हैं, इनको वो सब खाना है। तो बस ये वेट कर रही हैं, ये देखो लग पड़ी हैं ये दोनों की दोनों। और ये यहाँ पर घर में ऐसे ही करते हैं बच्चे, जब इनको पता होता है कि और कोई नहीं है हमारे अलावा इस केक को खाने वाला और कोई और बाहर का कोई इनवाइट नहीं है, तो ये बच्चे ऐसे ही हरकत करते हैं। अदरवाइज़ हमारे घर के बच्चे आ, जैसे दिया के बर्थडे के टाइम भी आप देख सकते हो, इतना सुंदर उसका केक था, लेकिन वो चुपचाप खड़ी हुई थी, शांत खड़ी हुई थी, उसको नहीं छेड़ना था उस टाइम, उसको पता था बहुत सारे लोग हैं, केक को झूठा नहीं करना। तो प्लीज़ कोई बैड कमेंट्स बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि छोटे बच्चे ऐसे ही करते हैं। हम हम करेंगे तो बहुत अजीब लगेगा, गंदा लगेगा, लेकिन अगर छोटे बच्चे कुछ चीज़ छेड़ रहे हैं तो वो छोटे बच्चे हैं इसलिए छेड़ रहे हैं। अगर वो समझदार होते तो वो वो काम करते ही नहीं। तो यहाँ पर जो है शैंकी ने सबको केक खिला दिया है, मुझे भी खिला दिया था, जो कि जीजा जी ने अच्छे से बिल्कुल भी शूट नहीं किया है। जीजा जी को भी खिलाया था इसने, जीजा जी ने वो भी शूट नहीं किया है। जीजा जी ना कई बार कैमरा ऑन करना हमारे भूल जाते हैं। मैं यहाँ पर सबको केक कट करके दे दूँगी और उसके बाद निकलने का टाइम हो रहा है। निकलने से पहले ही हमने ये जो है केक काटा था और जो खाने पीने का सामान हम लेकर आए थे वो केक कटने से पहले ही हम लोग खा चुके थे, क्योंकि दोपहर का टाइम हो रहा था दो ढाई बजे का। और अभी ये जब हमने केक कट किया है ये टाइम हो रहा है चार साढ़े चार बजे का। तो केक बहुत टेस्टी था, सारा ख़त्म हो चुका था, बहुत छोटू सा था और बहुत टेस्टी केक था। Thank you so much Simran, thank you so much. तो यहाँ पर जो है अभी हमारे जाने का टाइम हो रहा है। दिया जो है इसको गोदी में ले रही है, बहुत देर तक गोदी में लेकर बैठी रही। रात के टाइम देते थे वैसे, लेकिन नेहा को पता था अब चले जाएंगे तो इसको इसलिए बहुत देर तक गोदी में दे दिया था। शैंकी ने भी काफ़ी खिलाया इसको, डरता है वो वैसे लेने में ना, लेकिन आज इसने काफ़ी खिलाया शैंकी ने। तो हम अपना जो छुटपुट सा सामान है, कपड़े बाहर डाले और मम्मी ने धूप में धो के वो सब उतार के बैग में तय करके रख रही हैं। और दिया की दवाई हो गई, मम्मी की दवाई हो गई, स्लीपर्स वगैरह जो हम पहन के आए थे वो सब पन्नी में करके बांध के रखी है दियों की। यहाँ पर आके ना हमने ख़रीद ली थी और जो पहन के आए थे वैसी थी वो आने जाने की। तो पैर दो तीन दिन तो हमने काम चलाया, फिर पैर दुखने लगे तो हवाई चप्पल ही ख़रीदी थी। तो हमने सोचा कि चलो अपनी गाड़ी से जाना है, हवाई चप्पल ही पहन लेते हैं, सैंडल रख देते हैं। तो यहाँ पर मम्मी बहुत सारी नसीहत दे रही हैं, ये मत करना वो मत करना, सामान भारी मत उठाना, लग मत जाना, ठंडे पानी में हाथ मत डालना, बहुत सारी चीज़ें मम्मी समझा रही है नेहा को। और जीजा जी कह रहे हैं हाँ मैं बिल्कुल पूरा ध्यान रखूँगा। और नेहा ना मुँह नीचे करके बस सुन रही है, because वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है, तो फिर वो जो होता है ना आंखें आंखों में आंसू से आ जाते हैं, तो वो वो दिखते नहीं है नीचे मुँह करने से। तो उसने मुँह नीचा करा हुआ है। आप लोग बोलते हैं ना वो हंसती नहीं है तो हम लोग भी ना मतलब अभी मैं अपनी वीडियो में नहीं हंसूँगी तो आप भी कहोगे चैनल खोल लिया, हंसती नहीं है, मुस्कुराती नहीं है। तो मैं भी इतना ज़्यादा नहीं हंसती हूँ और बहुत ज़्यादा शाय हूँ मैं बोलने में। जो मेरी दोस्त हैं, यूट्यूबर फ्रेंड्स हैं, उनको बहुत अच्छे से मेरे बारे में पता है। तो मैं भी थोड़ा सा शर्माती हूँ, फीलिंग्स को दबाती हूँ मैं मतलब ज़्यादा हंसती नहीं हूँ और अगर रोना भी आता है तो ज़्यादा रो भी नहीं पाती हूँ। बस आप कह सकते हो कि फीलिंग खुल के हम ज़ाहिर नहीं कर पाते। अगर खुश भी होते हैं ना, जैसे कई लोग बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं तो वो चीज़ भी हम नहीं कर पाते हैं। तो बस मम्मी अपनी कुछ बातें बातें कर रही हैं, समझा रही हैं बातें। नेहा को टेंशन होती है, देखिए कि कैसे करेगा बच्चा अकेला सब कुछ। वैसे तो जीजा जी आप देखते ही हो कि बहुत सारा ख्याल रखते हैं, लेकिन मम्मी तो मम्मी होती हैं। मम्मी की जो टेंशन होती है वो कभी ख़त्म नहीं होती, बच्चे चाहे कितने भी बड़े हो जाए लेकिन मम्मी के लिए छोटे ही रहते हैं। तो मम्मी तो हर चीज़ सोचती हैं कि पता नहीं क्या क्या करके दे दूँ और मम्मी बहुत सारा प्यार करती हैं। अभी जाते जाते सोना से, सोना ना थोड़ा सा बड़ा अजीब महसूस करती है, वैसे नहीं करती लेकिन जैसे अभी महसूस करती है कि छोटी बेबी के संग सारी चीज़ें शेयर कर रहे हैं, उसको ज़्यादा लाड कर रहे हैं, तो सोना को अभी कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा प्यार करना पड़ता है क्योंकि फिर वो बुरा फील करती है। अभी तक उसको ही प्यार करते थे और अब दो दो जने हो गए हैं। तो मम्मी बहुत सारा ख्याल रखने को बोल रही हैं, आप देख सकते हो। और मन नहीं कर रहा था, मम्मी गाड़ी में भी रुआसी हो रही थी और सोना का भी फेस आप देख सकते हो। बार बार कह रही थी आप हमको भी लेकर जाओगे क्या, क्योंकि उसको पता था कि लेके जाएंगी मम्मी, लेकिन अभी थोड़ा सा हवन नहीं हुआ है, सवा महीना भी नहीं हुआ है। तो उसके बाद देखते हैं, नेहा को लेकर आना पड़ेगा एक रस्म के लिए। और उसके बाद जो है प्रॉपर थोड़ा सा रेस्ट देंगी मम्मी उसको बढ़िया वाला। अभी भी रेस्ट यहाँ पर कर रही है, लेकिन जैसे सोना के टाइम पर लेकर आए थे, अच्छे से केयर वगैरह करी थी, मालिश वगैरह करवाई थी, वो सब करवाएंगी मम्मी जब भी जो है लेकर जाएंगे इसको यहाँ से। तो देखिए फिर हमारे घर पे फिर से रौनक लगेगी जब नेहा आएगी तो। तो यहाँ पर जो है हम नीचे आ चुके हैं नेहा के सास ससुर से मिलने के लिए। आंटी की भी जो है तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, बहुत ज़्यादा बीमार चल रही है वो भी। तो दिया ना यहाँ पर अपने दादा दादी से बोल रही थी मैं जा रही हूँ, मुझे गिफ्ट दे दो, क्योंकि वो हर बार इसको गिफ्ट देते थे जब भी रहने आती थी या फिर जब भी आती थी। इनकी खुद की शॉप है नोएडा में ही, तो इसको गिफ्ट ज़रूर देते थे कुछ अलग सा। तो इस बार वो सोच रही थी कि अभी भी गिफ्ट मिलेगा। <laughs> बच्चे ऐसे ही होते हैं। तो यहाँ पर उसको बहुत ज़्यादा अटैचमेंट हो गई थी, यहाँ से उसको बिल्कुल भी जाने का मन नहीं कर रहा था। सोना भी जो है उदास भी हो रही थी, और लेकिन ना वो हंस हंस के दिखा रही थी। होते हैं बच्चे थोड़े से ना, हम भी ऐसे ही करते हैं, अगर गुस्सा भी होते हैं या फिर उदास भी होते हैं तो खुल के मतलब अपनी फीलिंग हम लोग बता नहीं पाते हैं। ये खराबी हम तीनों में है और है हम तीनों में, शैंकी में, नेहा में, हम खुल के अपनी चीज़ें ना बता नहीं पाते, चाहे वो खुशी हो, चाहे गम हो। तो सोना को प्यार कर रही थी मैं। छोटा बेबी और नेहा ऊपर ही है छोड़ने के लिए जो है घर के बाहर जीजा जी हैं, नेहा की सासू माँ हैं, ससुर जी हैं और टाइम अभी हो रहा है पाँच बजे का। एक डेढ़ घंटे में हम लोग पहुँच जाएँगे और मैंने सोचा हुआ है कि आज मैं जाके कोई भी काम नहीं करूँगी, बस थोड़ा सा झाड़ू पोछा करने वाली हूँ। उसके बाद पूरा प्रॉपर जो है धोबी घाट खोलने का प्लान है मेरा। कपड़े लगाने हैं, ड्राई क्लीन के देने हैं, बहुत बहुत सारे काम हैं। जाते हुए मतलब ऐसा हो रहा था कि छोड़ के जा रहे हैं बेबी को, ये है वो है, बट दिमाग में काम भी बहुत सारे थे सच बताऊँ तो। अब हम चल पड़े हैं। ये देखिए दादू, दादी, सोना और जीजा जी सब पीछे रह गए हैं और हम लोग थोड़ा सा दूर निकल के आ गए थे। मम्मी बहुत उदास हो रही थी, गाड़ी में बैठ के भी रुआसी हो रही थी और नेहा भी जो है इमोशनल हो गई थी, आँखों में आँसू आ गए थे। ऐसे ही होता है तो बहुत ज़्यादा मतलब मम्मी को फील हो रहा था उसको अकेला छोड़कर आते हुए। सो हम लोग जो है नोएडा से आ चुके हैं मेरठ और सबसे पहले जो है बड़े पापा को देखने के लिए आ गए थे, बड़ी मम्मी से मिलने के लिए आ गए थे। बड़ी मम्मी ने चाय बना ली और खाना खाने के लिए भी बोल रही थी, बट मम्मी ने कहा नहीं चलते हैं। और टाइम ना यहाँ पर बैठे बैठे हो गया था सात बजे का, साढ़े छः हम पहुँचे थे। तो मेरे को जाके ताज़ा पानी भरना था, बॉटल में दस दिन पुराना पानी हो गया होगा, किचन में भी पानी चेंज करना था, एक दो काम निपटाने थे पानी वाले, तो आठ बजे पानी चला जाता है। तो यहाँ पर बड़े पापा के हाथ में बहुत ज़्यादा पेन था, मैंने बताया था ना वो छोटा सा ऑपरेशन हुआ था दिया के बर्थडे वाले दिन।
उस दिन से काफ़ी ज़्यादा पेन रहने लगा है, कंधे से जो है नीचे की तरफ़। और यहाँ पर शैंकी वासु को खिला रहा था तो आज शैंकी का बर्थडे है और अभी एक सेलिब्रेशन हमारा हो चुका है। बस घर जाके रेस्ट करेंगे, इसको जाना होगा अपने दोस्तों के साथ तो ये होकर आ जाएगा। तो मम्मी चाय वाय पी रही हैं और इस वीडियो को चलिए मैं यहीं पर एंड करती हूँ। होप सो आप लोगों को आज की वीडियो तो बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड के संग। और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल बटन के साथ, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को टाइम पर मिल सके। और थैंक यू सो मच, मुझे पता है आप लोग बहुत सारे विशेष दोगे तो पहले से ही थैंक यू बोल रही हूँ। अपना ध्यान रखिएगा, फैमिली का ध्यान रखिएगा और बच्चों का ख़ास तौर पे ध्यान रखना।